पर दिपार के लोगों को शुकरवार दुपहर को दिन रात का पता भी नहीं चला। शुकरवार दुपहर बाद हमीरपुर शहर में करीब साड़े तीन बजे के आसपास अचानक आसमान पर काले बादल च्छाने से लगने लगा जैसे मानो रात हो गई हो। आसमान पर काले बादलों के साथ तेज तूफान और आसमनी भिजली की कड़कढ़ाट के साथ मेगा भी खूब बरसे जिसके चलते लोगों को घरों वा दुकानों की लाइटें ब 총ने हैं वही वहां चालकों को भी वहां चलाने हेतू लाइटों का सहरा लेना पड़ा साथ ही रहगीरों और स्कूली बच्चों को भी बारिश में भीगते हुए अपने गंतवे तक पहुंचना पड़ा हूँ वही सोलन में करीब साड़े चार बजे तेज तुफान आया जिसमें दिन के समय राज जैसा महौल हो गया और इतना तेज तुफान आया कि चमबा घाट में रेल्वे फाटक के समीप एक बड़ा पेड़ सड़क और रेल्वे लाइन पर जा गिरा जिसकी वजह से जहां एक और काल का शिमला हाईवे जाम हो गया वहीं दूसरी ओर काल का शिमला हॉलिडे स्पेशल के पहिये भी थम गए जिसकी वजह से यातरियों को भारी असुगदा का सामना करना पड़ा जाम को खुलवाने के लिए तुरंत जैसीबी को बुलाया गया और पुलिस भी तुरंत मौक सुकत बाद ये रही कि जब ये पेड़ गिरा तो उसकी चपेट में कोई वाहन ये व्यक्ती नहीं आया यही कारण है कि इस घटना में किसी भी तरह के जानमाल की हानी नहीं हुई एक बड़ी दुरगटना होते होते टल गई सोलन में बारिश ओने से जहां मौसम से लोगों ने रहत ली है वहीं किसानों की नगदी फसलों को भी कुछ रहत मिली है जिससे किसान बेहत खुश हैं बारिश में जा रहे रहागीर ने बताए कि अचानक से मौसम ने करवट ली दोपहर को ही आसमान में काले बादल आगे जिस चार और अंधेरा चागया उन्होंने बताए कि बारिश होने से लोगों को गर्मी से रहत मिली है कि मौसम ने करवट बने ली है आज तबे चार बज़े लिए ऐसा प्रशी होता है जिसकी राच बज़ा हो इस प्रकार जब दुन और बारी बारिश में लोगों का आज जीवट तरस्त हो गया है यह बारिश हसलों के लिए बिलुक्तान सावी को सकता है ऐसा पहली बार देशन झरेख जिए सफस्वा में अर्ञ्शध में आज़ी सबस्टी है